नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताएंगे जो आपके तमाम कोशिश करने के बाद भी अगर धन लाभ नहीं हो पा रहा है तो हम इस बात की हंड्रेड परसेंट तो नहीं, नाइन्टी नाइन परसेंट गारंटी दे सकते हैं कि इसका लाभ आपको ज़रूर होगा। अगर उसमें कोई रुकावट आ रही है तो धन आने में आप ये प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। क्योंकि इस बार एकादशी की तिथि है शुक्रवार के दिन, आप ये उपाय गुरुवार के दिन भी कर सकते हैं, आपको लाभ जरूर होगा। यानी दो दिन आप कर सकते हैं, एकादशी और गुरुवार। और इस बार का एकादशी शुक्रवार यानी माँ लक्ष्मी को समर्पित दिन में है, तो आप जीवन में धन में आ रही तमाम बाधाओं को दूर करने के लिए ये उपाय आप जरूर कीजिए। आप इस दिन एकादशी के दिन गोपी चंदन की नौ डलियां लेकर केले के वृक्ष में टांग दें और इन डलियों को पीले धागे में बांधकर टांगिएगा, तब आपको ज़्यादा लाभ होगा। उपाय करने से पहले आप नहा लीजिएगा, फ्रेश हो जाइएगा और लहसुन प्याज का सेवन मत कीजिएगा। साथ ही भगवान से अपनी मनोकामनाएं कहना मत भूलिएगा, क्योंकि भगवान कहते हैं मन में तो हजारों बात चलती है, आप बोलो, आप जो बोलेंगे वो आपको देंगे। बस मन से मांगिए, दिल से मांगिए। वैसे तो एकादशी की तिथि को केला जरूर अर्पित करना चाहिए भगवान विष्णु को। केला, नारियल, अगर नारियल नहीं भी हो तो एक बार चलेगा, पर पीला फल है केला और उन्हें अत्यंत ही प्रिय है। तो केला इस दिन दो केला, एक केला कभी भी अर्पित ना करें, ये दोष लगता है। जब भी करें जोड़ा में दो, चार, छः, ये आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला फल है। इससे आपका बृहस्पति भी मजबूत होता है और विवाह में आने वाली बाधाएं भी दूर होती हैं, मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। आपको तो पता ही होगा, किसी भी पूजा में, मांगलिक कार्य में दरवाजे पर केले के पत्तों को लगाया जाता है और मांगलिक दोष वाले व्यक्ति की अगर केले के वृक्ष से शादी करा दिया जाए तो मांगलिक दोष भी दूर हो जाता है। और अगर केले की जड़ आप धारण करते हैं तो पुखराज का इतना लाभ भी देता है। अगर आपको किसी ने कहा है पुखराज पहनना, तो इस दिन आप केले के जड़ में न्योता दे के रखिएगा और बृहस्पतिवार के दिन आपको चूंकि पहनना है तो आप न्योता दे के रख सकते हैं, या चाहें तो दूसरी बेला यानी कि शाम होने के पहले आप इसे धारण भी कर सकते हैं। भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी दोनों की ही एक साथ पूजा कीजिएगा और उन्हें केला अर्पित कीजिएगा, दो केले, चार केले या छह केले। घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी, वैवाहिक जीवन उत्तम बना रहेगा। तो इस नियम का पालन आप जरूर कीजिएगा। और सुबह के समय आप एक लोटा जल केले के वृक्ष में जरूर अर्पित कीजिए। अगर आपके घर में कोई लड़की है, उसका विवाह नहीं हो पा रहा है या फिर पारिवारिक जीवन में कलह क्लेश मचा हुआ है, किसी के भी साथ हो सकता है, तो ऐसे में क्या करेंगे, आज के दिन पीले रंग के रेशमी धागे में सात हल्दी की गांठ और सात पीले चंदन के टुकड़े एक साथ बांध लें। अब केले के वृक्ष में माला की तरह लपेट दें और लगातार सात दिनों तक एक मंत्र है उसका जप करें। ओम पार्वती पतये नमः, ओम पार्वती पतये नमः, इस मंत्र का जप करें और वृक्ष में जल अर्पित करें। अगर आप लड़की हैं आपका शीघ्र विवाह होगा, आप महिला हैं आपके वैवाहिक जीवन में परेशानी है तो वो भी दूर हो जाएगा। साथ ही आज एकादशी के दिन आप अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा है, आपको लग रहा है पता नहीं होगा कि नहीं होगा, तब ऐसे में अपनी रिंग फिंगर में चांदी का छल्ला धारण कीजिए। शुक्रवार के दिन आप धारण करें और देखिएगा आपका जल्द ही विवाह तय हो जाएगा। तो चलिए सबसे अंत में आपको एक बेस्ट उपाय बतला देते हैं। एकादशी की तिथि में आप सारे दिन कभी भी सिर्फ आपको लहसुन प्याज नॉनवेज नहीं खाना है, अच्छे से फ्रेश हो जाइएगा। अगर फास्ट करते हैं तो बहुत अच्छा है। दो केला ले लें। अब उन दोनों केलों में से एक केले पर कुमकुम से स्वस्तिक बनाएं और दूसरे केले पर अपना नाम लिखें। इसके बाद अपने घर के मंदिर में एक मिट्टी का घी का दिया जलाएं, यानी कि मिट्टी के दिए में घी डाल के दिया जलाइए और इसमें रुई की बाती न डालकर मौली धागा डालिएगा, कच्ची सूत जिसे कहते हैं, और दो लौंग डाल दें। और ध्यान रखिएगा लौंग जले नहीं, यानी पीछे से रखना है आपको लौंग। इसके बाद भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए मंत्र जपे, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अब आप जिस कार्य के लिए यह उपाय कर रहे हैं भगवान से अपनी प्रार्थना बोलिए। अब अगली सुबह यानी द्वादशी के दिन केले को ले लें और अपने ऊपर से सात बार बार लें। इसके बाद दोनों केलों को अलग-अलग करें और जिस केले पर आपने स्वास्तिक का निशान बनाया है उस केले को गाय को खिला दें और फिर अपनी इच्छा गौ माता से कहें। और दूसरा केला जिस पर आपने नाम लिखा हुआ है खुद का, उसे स्वयं खाएं प्रसाद के रूप में। आप देखिएगा माता लक्ष्मी की कृपा भगवान विष्णु के साथ आपके ऊपर जरूर बरसेगी। दोस्तों, जो केले पर आपका नाम लिखा हुआ है ना, कम से कम तीन लोगों को खिलाइएगा, खुद भी खाइएगा और दो लोगों को खिलाइएगा। पैसे ठहरने लगेगी और बरकत होने लगेगी। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो से लाभ हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद। हर हर महादेव। फिर मिलेंगे।